आज की क्लास होने वाली है वाक्यों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले ऐसे शब्दों के ऊपर जो रोज़ काम आती है, यानी कि अंग्रेजी के महत्वपूर्ण शब्दों के ऊपर। वेलकम टू बी बैंकर, स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं प्रीति मैम और आप देखना शुरू कर चुके हैं आज की क्लास। चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार अगर आ रहे हैं, पहली बार अगर आप मिल रहे हैं हमारे साथ, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको ज़रूर पता लग जाए। सीधे सीधे टेलीग्राम पर आ सकते हैं, इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, इस नंबर के जरिए आ सकते हैं और हमारी रोज़ की क्लासेस को, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज, हमारी मटेरियल्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की क्लास बहुत ज़रूरी होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में ऐसे शब्दों को जानने वाले हैं जो वाक्यों को बनाने में आपकी बड़ी सहायता करने वाले हैं। सबसे पहला शब्द है मेरा। अगर आपको वाक्य में दिखे मेरा या मेरी, इस्तेमाल कर लीजिए माई। क्या इस्तेमाल करेंगे? माई। यह मेरा बैग है, दिस इज माई बैग. यह मेरा बैग है, दिस इज माई बैग. बताइए, अब ये मेरा का अनुवाद माई अगर आपको नहीं पता होता तो इस वाक्य का जो है अर्थ ही बदल जाता। अब ये हो जाता दिस इज बैग, मतलब ये बैग है। मेरा जो है, मेरा, मेरा, तेरा, इसका, उसका, अंकल का, भैया का, है ना, बहन का, ये सब कुछ आपको अनुवाद करते वक्त जो है काफी इस्तेमाल होता है। जैसे बोलते हैं ना, ये मेरे भैया की कार है, है ना, ये मेरा बैग है। तो इसके लिए जो अनुवाद में जो शब्द इस्तेमाल होते हैं बहुत ज़रूरी है, या क्योंकि वो जो है पूरे के पूरे वाक्य के मतलब को बदल देते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण के तौर पर देख लीजिए, जब आप कहते हैं दिस इज माई बैग तो ये समझ में आ जाता है कि ये मेरा बैग है, और कहते हैं दिस इज बैग मतलब ये बैग है, ये आपका है ये पता नहीं चला, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेरा, आपका, तुम्हारा, इस्तेमाल होगा योर। क्या इस्तेमाल हो रहा है? योर। ये तेरा बैग है, दिस इज योर बैग. ये तेरा बैग है, दिस इज योर बैग. तुम्हारा, आपका, इस्तेमाल होगा योर। यह तुम्हारा बैग है, दिस इज योर बैग. उसका यानी कि हिज, उसका यानी कि हिज, याद रखना है ये सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है, मेल के लिए इस्तेमाल होगा हिज का। ये उसका बैग है, दिस इज हिज बैग, तो ये समझ आ जाएगा हिज का इस्तेमाल यानी कि मेल मेंबर के लिए हो रहा है, ठीक है। उसका या उसकी इस्तेमाल हो रहा है अगर हर, ठीक है, कब इस्तेमाल करेंगे हर? जब ये महिला के बारे में बात कर रहा हो, फीमेल के बारे में बात कर रहा हो। जैसे ये उसकी कलम है, दिस इज हर पेन. ये उसकी कलम है, दिस इज हर पेन. बढ़ते हैं आगे, अगला है इसका या इसकी, इस्तेमाल होगा इट्स। क्या इस्तेमाल होगा? इट्स। ये इसकी, ये इसका कवर है, दिस इज इट्स कवर. यह इसका कवर है, दिस इज इट्स कवर.
किसका या किसकी पूछने के लिए भी तो इस्तेमाल कर सकते हैं ना। इस्तेमाल होगा हुज। क्या इस्तेमाल होगा? हुज। ये कलम किसकी है? हुज पेन इज दिस। यह कलम किसकी है? हुज पेन इज दिस। जिसका, जिसकी, जिसके, तो भी अनुवाद होगा हुज। क्या अनुवाद होगा? अनुवाद होगा हुज। ये क्या बताएगा? बिलोंगिंग के बारे में बताएगा, किसका है, किसकी है, है ना। देखिए इस्तेमाल। मेरा एक दोस्त है जिसके पापा एक्टर हैं। I have a friend whose father is an actor. मेरा एक दोस्त है जिसके फादर, जिसके पिता एक एक्टर है या जिसके पापा एक एक्टर हैं। I have a friend whose father is an actor. जिस किसी का, जिस किसी का, हुज या हुसोएवर, हुज या हुसोएवर, जिस किसी का बैग है ले जाओ। Whose bag is this, take away, या whosoever bag is this, take away. Rohan का कहेंगे रोहन्स। क्या कहेंगे? रोहन्स, अपोस्ट्रोफी के साथ एस लग गया। दिस इज रोहन्स बैग, यह रोहन का बैग है। दिस इज रोहन्स बैग। जैसे ही आपने कहा रोहन्स तो ये साफ हो गया कि ये बैग जो है वो रोहन का है। रागिनी का कहेंगे रागिनीज। क्या कहेंगे? रागिनीज। ये रागिनी का बैग है। दिस इज रागिनीज बैग। यह रागिनी का बैग है। दिस इज रागिनीज बैग। मेरे भाई का, माय ब्रदर्स। मेरे भाई का, माय ब्रदर्स। ये मेरे भाई का कलम है। This is my brother's pen. यह मेरे भाई का कलम है। This is my brother's pen. मेरी बहन का, माय सिस्टर्स। मेरी बहन का, माय सिस्टर्स। ये मेरी बहन की कलम है। This is my sister's pen. ये मेरी बहन की कलम है। This is my sister's pen. मेरे दोस्त का, कहते हैं ना ये मेरे दोस्त की कार है। मेरे दोस्त का, माय फ्रेंड्स। माय फ्रेंड्स। ये मेरे दोस्त का घर है। This is my friend's house. यह मेरे दोस्त का घर है। This is my friend's house. पापा का, फादर्स कह सकते हैं, डैड्स कह सकते हैं। फादर्स कह सकते हैं, डैड्स कह सकते हैं। ये मेरे पापा का मोबाइल है, this is my father's mobile कह सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। This is my dad's mobile, absolutely all right कह सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। मम्मी का मदर्स या मॉम्स, क्या कहेंगे? मदर्स या मॉम्स। यह मेरी मम्मी का पर्स है, this is my mom's purse या this is my mother's purse. यह मेरी मम्मी का पर्स है, this is my mom's purse या this is my mother's purse. आगे बढ़ते हैं, चाचा का अंकल्स, चाचा का अंकल्स। ये मेरे चाचा का घर है, this is my uncle's house, this is my uncle's house. House की जगह पर आप प्लेस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, this is my uncle's place, ठीक है, आप कर सकते हैं इसका इस्तेमाल। चाची का आंट्स, चाची का आंट्स। ये मेरी चाची का मोबाइल है, this is my aunt's mobile. ये मेरी चाची का मोबाइल है, this is my aunt's mobile. चचेरे भाई का कजन्स, कजन्स, ये अपोस्ट्रोफी एस के साथ। ये मेरे चचेरे भाई का मोबाइल है, this is my cousin's mobile, this is my cousin's mobile. चचेरी बहन का कजन्स, यहां पर भी इस्तेमाल होगा, यहां पर मेल फीमेल वाली बात नहीं है, कजन्स यानी कि कजन्स ही, ठीक है, यही इस्तेमाल होगा। ये मेरी चचेरी बहन का मोबाइल है, this is my cousin's mobile, this is my cousin's mobile. दोस्त के भाई का फ्रेंड्स ब्रदर्स, फ्रेंड्स ब्रदर्स, दोस्त के भाई का। ये मेरे दोस्त के भाई का पर्स है, this is my friend's brother's purse, this is my friend's brother's purse. दोस्त के पिता का फ्रेंड्स फादर्स, फ्रेंड्स फादर्स। ये मेरे दोस्त के पिता का घर है, this is my friend's father's house, this is my friend's father's house. लड़के का बॉयज, बॉयज। ये उस लड़के का बैग है, it is that boy's bag, it is that boy's bag. लड़कों का बॉयज, लड़कों का बॉयज। अब समझिए, लड़कों का जब मैं कहूं यहाँ एस के बाद अपॉस्ट्रोफी लगी है तो ये ऐसे ही इस्तेमाल होगा, इस बात का ध्यान रखना है। ये लड़कों का हॉस्टल है, दिस इज बॉयज हॉस्टल। ये लड़कों का हॉस्टल है, दिस इज बॉयज हॉस्टल। लड़की का गर्ल्स, क्या? गर्ल्स। ये उस लड़की का पर्स है। It is that girl's purse. It is that girl's purse. लड़कियों का गर्ल्स, लड़कियों का गर्ल्स। ये लड़कियों का हॉस्टल है। This is girls hostel. यह लड़कियों का हॉस्टल है। This is girls hostel. Sharma ji का कहते हैं ना, शर्मा जी का, शर्मा जीज, शर्मा जीज। ये शर्मा जी का घर है। This is Sharma ji's house. This is Sharma ji's house. Verma ji का यानी कि वर्मा जीज, यहाँ पे सरनेम कोई भी हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। वर्मा जीज, ये वर्मा जी की दुकान है। This is Verma ji's shop. ये वर्मा जी की दुकान है। This is Verma ji's shop. किसी का, किसी का कहते हैं ना, होगा किसी का, यानी कि समवंस या बिलोंग्स टू समवन, समवंस या बिलोंग्स टू समवन। किसी का तो है ये, कहते हैं ना, किसी का तो है ये। इट बिलोंग्स टू समवन या इट्स समवंस, इट्स समवंस, किसी का तो है ये। इट बिलोंग्स टू समवन या तो उसका इस्तेमाल करेंगे या कहेंगे इट्स ऑफ समवन। किसी का नहीं, कहते हैं ना किसी का नहीं है। नोबडीज या belongs to no one, nobody's या बिलोंग्स टू नो वन, ये किसी का नहीं है। It belongs to no one या it's nobody's, it is nobody's, यह किसी का नहीं है। It belongs to no one. Mobile का कहते हैं ना, मोबाइल का है, मोबाइल का यहां पर होगा ऑफ मोबाइल, मोबाइल्स नहीं होगा, ये होगा ऑफ मोबाइल। क्या होगा? ऑफ मोबाइल। ये मोबाइल का कवर है या मोबाइल का कवर लाल है। Cover of mobile is red, mobile का कवर लाल है। Cover of mobile is red. Clear हो गई बात? तो यस गाइस, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको समझ आ गई। अब आपको किसी के बारे में बात करनी हो, किसी के बिलोंगिंग के बारे में बात करनी हो, आप हिचकिचाएंगे नहीं, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कैसे बात करनी है। याद रहेगी। कमेंट करके मुझे बताइए क्लास कैसी लगी, जल्दी से बताइए क्लास कैसी लगी। क्लास बढ़िया लगी ना? क्लास को करिए लाइक, करिए शेयर, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब भी चैनल को, और इसके साथ ही टेलीग्राम पर भी आ जाइए। अगर आपको चाहिए फ्री Spoken English की कोर्स तो मंगवाइए बेसिक प्लस Spoken English की कोर्स और उसकी e book free Spoken English की कोर्स है, पंद्रह दिनों की है, घर बैठे आराम से बिंदास सीख सकते हैं। मिनी Spoken English कोर्स इसकी ई बुक के लिए भी आपको टेलीग्राम पर मैसेज करना होगा। क्या मैसेज करेंगे? मुझे फ्री Spoken English की कोर्स चाहिए बेसिक प्लस वाली या मिनी Spoken English वाली।
आप ये लिख करके भेजेंगे, आपको हमारे प्रतिनिधि द्वारा ये कोर्सेज और उसकी ई बुक की लिंक भेज दी जाएगी। टेलीग्राम पर कैसे आना है भाई, सर्च करेंगे अपने ऐप पर जाकर के बी बैंकर, हम लोग मिलेंगे बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से, सबसे पहला सर्च मिलेगा, तो समस्या वाली कोई बात नहीं है, सबसे पहला सर्च मिल जाएगा, राइट। अच्छा, पहला सर्च मिल जाएगा तो क्या नोटिस करना है, नोटिस ये करना है कि उसमें सत्रह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, तो आपको उसी चैनल को ज्वाइन करना है। नीचे आपको और भी चैनल्स दिखेंगे जो मेरे नाम के होंगे, जो कि गलत हैं, आपको वहां पर पढ़ाई के रिलेटेड जानकारी नहीं मिलेगी। आपको उसी चैनल को ज्वाइन करना है जिसको मैं बता रही हूं, that is Be Banker Education Solution. इस लिंक के जरिए आएंगे तो झंझट ही खत्म, क्योंकि आप सीधे सीधे ऑफिशियल पेज पर लैंड करेंगे और आप वहां पर ज्वाइन बटन क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर के जरिए आएंगे तो भी आप ऑफिशियल पेज पर लैंड करेंगे, ज्वाइन बटन को क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इन तीनों किताबों की अपडेट्स पाने के लिए, हमारी किसी भी पेड कोर्स की जानकारी प्राप्त करने के लिए, जैसे कि है प्रीमियम Spoken English का कोर्स, basic English ग्रामर का कोर्स, basic English रीडिंग का कोर्स, ये तीनों ही एक्सक्लूसिवली पेड कोर्सेज हैं जो कि आपके लिए ही बनाई गई हैं, जहां पर आपको रोज क्लासेस दी जाती हैं, क्लास के नोट्स मिलते हैं, होमवर्क मिलते हैं, पूरी कोर्स की आपको ई बुक दी जाती है, आपको डाउट क्लासेस दिए जाते हैं and what not. In case अगर आपको पेड कोर्स करनी हो तो आप टेलीग्राम पर मैसेज करेंगे कि मुझे पेड कोर्स करनी है, तो आप इजीली वहां पर पेड कोर्स कर सकते हैं, उसकी वहां पर एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको बाई चांस फ्री कोर्स करनी हो, कोई समस्या नहीं है, आप लिख के भेजें मुझे फ्री Spoken English की कोर्स चाहिए, तो आपको हमारे प्रतिनिधि द्वारा फ्री वाली कोर्स भी भेज दी जाएगी। दोनों ही सूरतों में सीखना आपको है, आपकी सहूलियत कर देना मेरा काम है। चाहे आप पेड कोर्स करें चाहे आप फ्री कोर्स करें, आपको टेलीग्राम पर सही सही जानकारी लिख करके भेजनी होगी। और जानकारी जब भी आप भेजें उसके बाद लगभग बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त जो है हमारी एंड से मिल लग जाता है आपको रिप्लाई मिलने में, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.